हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम लोग NEET 2021 के लिए जितने भी स्टूडेंट NEET 2021 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो हमारे वीडियो पे जितनी भी आज तक अभी AIPMT NEET के entrance exam हुए हैं तो उन सभी पेपर कराए जा रहे हैं। तो अभी तो बायोलॉजी का पेपर मैं करा रहा हूँ। ये हम लोग 2020, हम लोग 2001 से शुरू किए थे, 20 और कहाँ तक जाएंगे, 20 तक अभी आज तक पेपर हुआ। तो 2001 से लेकर 2020 तक जितने भी पेपर हुए हैं सभी चैनल पे कराए जाएंगे। तो चलिए, ये जो पेपर है ये 2005 का है। कौन सा? 2005 का। ये बायोलॉजी का पेपर है। जैसे ही बायोलॉजी का पूरा कंप्लीट होता है, केमिस्ट्री फिजिक्स साथ में चलेगी। तो चलिए, इसके पहले वीडियो, दो वीडियो इस 2005 की वीडियो दो वीडियो बन चुकी है। वीडियो नंबर कौन सा है? ये वीडियो नंबर थर्ड है। कौन सा है? वीडियो नंबर थर्ड है। तो आप लोग दो वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी। तो चलिए, ये AIPMT 2005 का पेपर है। तो क्वेश्चन नंबर 142 कह रहा है E coli, Escherichia coli bacteria cells with mustard Z gene of the lac operon can not grow in medium containing only lactose, this source of energy because. कह रहा है एशरिकिया कोलाई बैक्टीरिया जो है उसमें Z gene of the lac operon can not grow. तो जेड जीन, आप पहले तो ये पता होना चाहिए, एक जेड जीन होती है, एक वाई जीन होती है, एक ए जीन होती है। अब जेड जीन कौन सा एंजाइम बनाती है पहले तो ये पता होना चाहिए। तो ये बनाती है beta galactosidase, G A L A C T O S I D A S E, beta galactosidase enzyme बनाती है जो लैक्टोज को तोड़ती है गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज में। तो ये देख लीजिएगा। अब ये क्वेश्चन एकदम सिंपल हो गया, तो बी ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, the can not synthesize functional beta galactosidase, ये देख लीजिए है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next question number, the net pressure gradient the cause the fluid of the filter out of the glomerulus into the capsule. अब ये 143 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? 143 का ऑप्शन नंबर हम लोग डायरेक्ट सही करेंगे, सी ऑप्शन सही करेंगे, 20 M M H G correct हो जाएगा। नेट इसमें क्या पूछ रहा है, नेट प्रेशर ग्रेडियंट कितना होता है, तो 20 एम एम एच जी होती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 143 का कौन सा option, C option. Next question number, next question number कह रहा है कि as compare to C three plant. अब ये क्वेश्चन एकदम सिंपल भी क्वेश्चन है, इसमें आपको पता होना चाहिए as compare to C three plant how many additional molecule of ATP are needed for net production of one molecule of hexose sugar. अब यह कह रहा है कि मान लीजिए सी थ्री प्लांट में कितना एटीपी यूज होता है उसी के कंपेयर में हम लोग को सी फोर प्लांट में बताना है। तो 144 का जब सी थ्री साइकिल जब चलती है तो एक, एक हेक्सोज शुगर बनाने में सी थ्री, ये आप लोग लिख सकते हैं, सी थ्री प्लांट में एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनाने में कितनी एटीपी की आवश्यकता पड़ती है, तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये एकदम क्लियर लिख लीजिए। 18 एटीपी की आवश्यकता पड़ती है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और 12 एन ए डी पी एच की आवश्यकता पड़ती है, 12 एन ए डी पी एच। और बात करेंगे सी फोर प्लांट में, सी फोर प्लांट की बात कर लीजिए। तो अब इस क्वेश्चन में सी थ्री प्लांट अब आपको एकदम क्लियर हो गया होगा कि सी थ्री प्लांट कितना एडिशनल और सी फोर प्लांट में कितना होते हैं। तो सी थ्री आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, इसमें 12 और 18 और 12 याद कर लीजिए। और सी फोर में आप लोग क्या याद करेंगे, सी फोर में 18 और 12 और इसमें 30 और 12 याद कर लीजिए, 30 याद कर लीजिए और 12 याद कर लीजिए, 12 एन ए डी पी एच याद कर लीजिए और 30 ए टी पी याद कर लीजिए। अब देख लीजिए कितना ए टी पी का डिफरेंस आपको आ रहा है इसमें। तो ए एन ए डी पी, तो इसमें 18 18 12 30 होता है, तो 12 ए टी पी का डिफरेंस आ रहा है, तो 12 ए टी पी का डिफरेंस आएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। Next question number 145, which of the following pair is correctly match. इसमें हिंज जॉइंट को नी जॉइंट कहते हैं, ग्लाइडिंग जॉइंट बिटवीन जाइगोफिस नहीं, जाइगोफाइसिस के बीच नहीं होता है, और कार्टिलेजिनस जॉइंट को स्कल जॉइंट कहते हैं, फाइब्रस जॉइंट बिटवीन फैलेंजेस के बीच। तो इसमें क्या ऑप्शन पूछ रहा था, which of the following pair is correctly match. तो 145 का कौन सा ऑप्शन आप लोग को करेक्ट हो जाएगा, इसमें gliding joint, option number B, gliding joint between zygapophysis of the successive vertebrae के बीच ग्लाइडिंग जॉइंट होती है। और अगर आप कार्टिलेजिनस जॉइंट की बात करेंगे तो बिटवीन वर्टिब्री के बीच होगी, और फाइब्रस जॉइंट के बीच बात करेंगे तो बिटवीन स्कल बोन के बीच होगी, जो कि, अम, मतलब मूवेबल नहीं होती है, इमूवेबल होगी। Next question number, the catalytic efficiency of two different enzyme can be compared by the. यह कह रहा है the catalytic efficiency of two different enzyme का जो कैटालिटिक एफिशिएंसी होती है वो क्या होती है, तो के एम वैल्यू होती है। तो ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन ही 146 का करेक्ट हो जाएगा। के एम वैल्यू कंसंट्रेशन सब्सटेंस का हुआ होता है जिसमें मैक्सिमम वेलोसिटी रिएक्शन की हाफ हो जाती है, उसी पॉइंट को के एम वैल्यू कहते हैं जिसमें सबस्ट्रेट का लेवल हाफ हो जाता है। नेक्स्ट।
क्वेश्चन 147, ये क्वेश्चन ड्यूरिंग ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन के दौरान जब डीएनए से आरएनए बनता है उसी को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। Holo enzyme RNA polymerase bind कर जाता है to DNA sequence and the DNA assume a saddle like structure. Saddle like structure होता है और दी पॉइंट, उस पॉइंट को, उस सीक्वेंस को क्या कहते हैं? तो टाटा बॉक्स कहेंगे, T A T A, option number B correct हो जाएगा। एक बार तो इसी क्वेश्चन को टाटा बॉक्स को एक बार दूसरे नाम से पूछा था, प्रिबन्यू बॉक्स भी, इसी प्रिबन्यू बॉक्स भी कहते हैं। तो आप लोग ये भी नोट डाउन कर दीजिए, P R I V E N O W, Pribnow box भी इसी को कहते हैं, टाटा बॉक्स या प्रिबन्यू बॉक्स। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 148 देख लीजिए, कह रहा है बैरोफिलिक प्रोकैरियोट। बैरोफिलिक मीन्स क्या होता है, पहले तो ये पता होना चाहिए कि बैरोफिलिक मीन्स होता है ऐसे, ऐसे बैक्टीरिया जो एनारोबिक बैक्टीरिया होते हैं, बिना ऑक्सीजन के वो जीवित रहते, रहते हैं और ये मल्टीप्लाई ग्रो करते हैं, ग्रो एंड मल्टीप्लाई करते हैं ये वेरी डीप मैराइन सेडिमेंट में, मतलब गहरे समुद्र के पानी में ये रहते हैं। तो grow and multiply in very deep marine sediment, इसलिए ऑप्शन नंबर 148 का फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। बैरोफिलिक प्रोकैरियोट मीन्स बैक्टीरिया होता है, प्रोकैरियोट में बैक्टीरिया ही आते हैं, तो ये समुद्र में रहते हैं, बहुत अंदर रहते हैं और ये एनारोबिक रिस्पायरेशन भी करते हैं, anaerobic. Next question number 146, more than 70% of world fresh water is contained in. कह रहा है मोर देन 70% से अधिक जो वर्ल्ड में है वो फ्रेश वाटर कहाँ पे होता है? पोलर आइस को कहते हैं, या ग्लेशियंस या माउंटेन या अंटार्कटिका या ग्रीनलैंड। तो 149 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही सही हो जाएगा, पोलर आइस। अब ये मान के चलिए कि 97% जो अर्थ की वाटर होती है वो सैलाइन होती है, जैसे मान लीजिए ओशियन में हो गया, समुद्र और सागर में जो वाटर होता है उसका तो 97% क्या होता है, 97% जल जो वाटर होता है वो सैलाइन होता है, मतलब नमकीना होगा, नमकीन होता है, खारा पानी होता है, S A L I N E, saline होता है। बट ये फ्रेश वाटर की बात कर रहा है और ये कह रहा है कि सतहत्तर परसेंट, सत्तर परसेंट की बात ये कर रहा है, ये क्वेश्चन में सत्तर, सत्तर परसेंट की बात कर रहा है, तो 70% of world fresh water polar ice ही होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। There are two opposing view about origin of modern man. According to one view, Homo erectus in Asia were ancestor of modern man. ये study of variation of DNA however suggested African origin of modern man. What kind of observation on DNA variation could suggest this? अब ये वेरिएशन की बात कर रहा है, तो ये 150 में जब मोर, ये किसकी वेरिएशन की बात कर रहा है, जेनेटिक वेरिएशन की बात कर रहा है, जेनेटिक वेरिएशन या फिर एज की वेरिएशन कह रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आप लोग देख लीजिए, greater variation in Africa than in Asia. Africa और एशिया में सबसे अधिक वेरिएशन देखा गया था, किसमें, एज में देखा गया था और जेनेटिक में, जेनेटिक में जेनेटिक वेरिएशन देखा गया था, जीन लेवल पे इसमें वेरिएशन देखा गया था। Next question number, which one of the following phenomena support Darwin concept of natural selection in organic evolution. तो अब ये क्वेश्चन आप लोग को डार्विन कॉन्सेप्ट नेचुरल सिलेक्शन को सपोर्ट फिनोमिना हम लोग को देखना है, which of the following phenomena supports. तो 151 का अकॉर्डिंग टू डार्विनियन के अनुसार कुछ इंसेक्ट जो origin population bear resistant gene के लिए होती हैं और पेस्टिसाइड के प्रति रेजिस्टेंट जीन शो करती हैं, pesticide selected by natural selection के द्वारा। तो वन सी ऑप्शन देख लीजिए, prevalence of pesticide resistant insect, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि डार्विनियन के अनुसार क्या था, ये रेजिस्टेंस जीन शो करने लगती हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 152 देख लीजिए, ये भी इसमें दो तीन क्वेश्चन बनते हैं कभी-कभी। The deficiency of micronutrient, micronutrient दे रहा है, not only affect growth of plant, केवल ये ग्रोथ प्लांट के ग्रोथ को नहीं इफेक्ट करते, but also vital function, vital function को भी इनके इफेक्ट करते हैं, such photosynthetic and mitochondria electron flow में भी वर्क करते हैं, फोटोसिंथेसिस में ये एलिमेंट वर्क आते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया इलेक्ट्रॉन फ्लो में भी वर्क करते हैं। Among the list given below which group of three element shall affect most both photosynthetic and mitochondrial electron transport, जो E T S electron transport system जो होता है और फोटोसिंथेसिस को कौन से एलिमेंट माइक्रोन्यूट्रिएंट हैं जो इफेक्ट करते हैं। तो ये कोबाल्ट तो कभी नहीं होता, कोबाल्ट और सोडियम भी नहीं, और इसमें कैल्शियम कोबाल्ट दे रहा तो ये भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी बचता है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि अब आप एक क्वेश्चन और लिख लीजिए, ये देख लीजिए, पूछता है क्वेश्चन फोटोलिसिस ऑफ वाटर, जब फोटोसिंथेसिस होती है तो फोटोसिंथेसिस के दौरान फोटोलिसिस ऑफ वाटर होता है, वाटर का क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है, जो ऑक्सीजन और किसमें ये टू, टू एच टू में ये ब्रेकडाउन होती है, तो ऑक्सीजन हमको मिलता है। इसमें एक, इसमें दो एलिमेंट मतलब हेल्प करते हैं तभी ये फोटोलिसिस होता है। तो ये आप लोग लिख लीजिए, मैग्नीज के देता है, मैग्नीज हो गया और क्लोरीन, यही दो एलिमेंट हैं जो फोटोलिसिस एलिमेंट हैं, फोटोलिसिस में हेल्प करते हैं। फोटोलिसिस ऑफ वाटर हेल्प किसके द्वारा किया जाता है, मैग्नीज एंड क्लोरीन के द्वारा।
तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अब ये इसमें प्लास्टोसाइनिन में क्या होता है, जब फोटोसिंथेसिस होती है कॉपर कंटेनिंग प्लास्टोसाइनिन होता है तो वहाँ पे तो कॉपर वर्क कर जाता है। और आयरन कहाँ पे होता है, आयरन जब आपका साइटोक्रोम जो होता है, साइटोक्रोम में फोटोफास्फोरिलेशन के दौरान आयरन पाया जाएगा, तो इसलिए डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question, which of the following is generally use for induce mutagenesis in crop plant. Crop plant में म्यूटेशन कर देता है म्यूटाजेनेसिस, तो वो होती है gamma rays from cobalt sixteen. Option number C correct हो जाएगा। Next question number, which one of the following hydrolysis internal internal phosphodiester bond in polynucleotide chain. अब ये कह रहा है which of the following hydrolyse कर देता है इंटरनल फास्फोडाइस्टर बॉन्ड जो होता है, मतलब ये मान लीजिए ये बॉन्ड है तो यहाँ की बात नहीं कर रहा, ये बीच वाले की बात कर रहा है, तो इंडोन्यूक्लियस जो होता है यहीं से कट करता है, बीच में कट करता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Next question number, according to widely accepted fluid mosaic model. अब ये फ्लूइड मोज़ेक मॉडल से क्वेश्चन पूछ रहा है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये सिंगर एंड निकोलसन, आप लोग लिख सकते हैं फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, तो Singer S I N G E R Singer and N I C O L S O N Singer and Nicolson ने दिया था। ये भी एक बार पूछा था कि कौन से सन में दिया था, तो एक बार सन भी पूछ लिया था, तो आप लोग सन भी लिख सकते हैं कि किस सन में इन्होंने दिया था। तो सिंगर एंड निकोलसन ने 1972, आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। तो ये चलिए क्वेश्चन देखते हैं। Fluid mosaic model cell membrane are semi fluid where lipid and integral protein can diffuse randomly. It recent year this model has been modified in several respect. In this regard which of the following statement is incorrect. अब इसमें स्टेटमेंट इनकरेक्ट देखना है कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट गलत है। तो फर्स्ट ऑप्शन देख लीजिए, proteins in cell membrane can travel with the lipid bilayer. Lipid bilayer के बीच में प्रोटीन जो सेल मेम्ब्रेन्स होती हैं वो, अ, क्या करती हैं, ट्रेवल करती हैं, तो ये तो सही है। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल जो दिया था वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे था। नेक्स्ट कोई नेक्स्ट देखते हैं B option, protein can also undergo flip flop movement in the lipid bilayer. तो प्रोटीन क्या करती हैं, फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट शो करती हैं, यही गलत हो जाएगा। तो आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हैं कि जो P R O T E N I होती है, प्रोटीन होती है, वो कौन सा मूवमेंट शो करती है, तो प्रोटीन जो होती है ये शो करती है ping pong, P I N G ping, P O N G, P O N G ping pong movement show करती है। और लिपिड जो होती है ये कौन सी मूवमेंट शो करती है, तो लिपिड जो होती है ये शो करती है flip flop movement, F L I P flip, F L O P flip flop movement show करती है।
तो लिपिड के लिए ये हो गया और प्रोटीन के लिए पिंग पोंग मूवमेंट शो करती है। तो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, बी ऑप्शन देख लीजिए, कह रहा है प्रोटीन जो होती है अंडरगो फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट शो करती है। फ्लिप फ्लॉप तो लिपिड शो करती है, इसीलिए गलत है और गलत भी पूछ भी रहा है। Next question number 156, AIDS is caused by. AIDS जो होता है एक्वायर्ड इम्यून इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम इसका पूरा नाम होता है। और ये किसके, कौन से वायरस के द्वारा होता है, H I V virus principally infect. तो ये किसको इफेक्ट करता है, आर लिम्फोसाइट सेल को या एक्टिवेटर बी सेल्स को या साइटोटॉक्सिक टी सेल्स को या helper T four, T four lymphocyte को हेल्प करता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट कर दीजिए आप लोग। Next question number, at which latitude heat gain through insulation approximately equal heat loss. Equal heat loss आपको 157 कहाँ पे दिखेगा, तो 157 में ऑप्शन नंबर बी में दिखेगा, 40 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ पे। Next question number, one of the most important function of botanical garden, botanical garden is that. Botanical gardens के रिस्पेक्ट में हम लोग को देखना है most important function botanical garden का सबसे अधिक फंक्शन, इंपॉर्टेंट फंक्शन कौन सा होता है। They provide beautiful area for recreation, one can observation tropical plant, they allow ex situ conservation of germ plasm. तो option number C ex situ conservation में ये गार्डन जो बॉटनिकल गार्डन आते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अब यहीं आप लोग लिख सकते हैं कि एक्स सीटू कंजर्वेशन में कौन कौन से आते हैं, तो ये लिख लीजिए जेड, जेड बी डब्ल्यू लिख लीजिए, जूलॉजिकल पार्क आएगा। अब ये आप लोग लिख लीजिए जूलॉजिकल पार्क, बॉटनिकल गार्डन और wild life, wild life safari park, ये तीन आते हैं एक्स सीटू कंजर्वेशन में। एक्स सीटू कंजर्वेशन होता क्या है, पहले तो ये भी पता होना चाहिए कि एक्स सीटू कंजर्वेशन होता क्या है। एक्स सीटू कंजर्वेशन जो ये है, ये स्पेशल केयर दिया जाता है। मान लीजिए नेचुरल हैबिटाट, मान लीजिए एक जंगल है तो वहाँ जंगल से आप उठा के एक नेचुरल स्पेशल केयर देंगे और ये नेचुरल हैबिटाट से दूर लेके आके इमरजेंसी टाइम में, मान लीजिए एक्स सीटू कंजर्वेशन किसको दिया जाता है ये भी तो पता होना चाहिए, प्लांट और एनिमल दोनों के लिए होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि एक्स सीटू कंजर्वेशन किसके लिए होता है, तो प्लांट एंड एनिमल दोनों के लिए होता है। तो ये देख लीजिएगा, तो प्लांट और एनिमल को ये conservation ex situ conservation provide करते हैं। चलिए इस वीडियो का लास्ट नंबर क्वेश्चन 159, इन और ornithine cycle which of the following waste are remove from the blood. आप ब्लड में, ब्लड में सभी वेस्टेज प्रोडक्ट तो पाए जाते हैं। अब ये कह रहा है एक ऑर्निथिन साइकिल चलती है, ऑर्निथिन साइकिल के दौरान आप ब्लड से कौन सा वेस्ट प्रोडक्ट निकाल देते हैं, तो हम लोग यूरिया निकालते हैं। लास्ट में यूरिनेशन करके क्या निकालते हैं, यूरिया निकालते हैं। तो यूरिया कहाँ से बनता है, यूरिया बनता है आपके अमोनिया से, एन एच थ्री और सी ओ टू। ब्लड से अमोनिया और सी ओ टू लेके।
आपको यूरिया यूरिनेशन के थ्रू यूरिया पास आउट कर देते हैं। तो अमोनिया और सी ओ टू हम लोग क्या पास आउट करते हैं, अमोनिया और सी ओ टू। तो ornithine cycle involve the conversion of ammonia to urea. तो ऑप्शन नंबर कौन सा इस क्वेश्चन का 159 का ऑप्शन नंबर सी देख लीजिए, सी ओ टू और अमोनिया ब्लड से निकाल देते हैं, रिमूव करते हैं, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके आगे क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करें अगर पहली बार आप वॉच कर रहे हैं, क्योंकि आप ही लोग के हेल्पफुल के लिए हेल्पफुल के लिए चैनल क्रिएट किया गया है। और आप लोग चैनल को तेज़ी से ग्रो कराइए, सब्सक्राइब नंबर इंक्रीज कराइए, ताकि आप लोग के, आप लोग करेंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं अच्छे से आप लोग को सभी क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा। तो जितने भी स्टूडेंट NEET की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं भी NEET की स्टूडेंट हूं और तैयारी भी कर रहा हूं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you student, thank you.